Hi friends, this is Bibhudatta from sahoo technoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपको vu android TV का एक पिक्चर एंड साउंड का सेटिंग बताऊंगा। ये सेटिंग अगर आप आपका टीवी में करते हैं तो आपको घर में भी एक Theatre लाइक एक्सपीरियंस आएगा। अगर आप ये वीडियो हमारे चैनल का पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो आपको हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे सजेशन दे सकते हैं, तो आपका सजेशन मेरे लिए काफ़ी वैल्यूएबल रहेगा मेरा वीडियो को इंप्रूव करने के लिए। So let get started. तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे जो पिक्चर एंड साउंड सेटिंग आपको दिखाने वाला हूँ, ये हमारा एक व्यूअर्स ने मुझे सेंड किया था, तो मैं खुद अपना टीवी में इसको चेक करके देखा, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो मैं सोचा आप लोगों के साथ इसको शेयर कर दूँ। जैसे हम कोई भी एक टीवी परचेस करते हैं तो टीवी में जो picturesetting रहता है वो हम खुद अपने हिसाब से रखते हैं, जैसे हमको अच्छा लगे। तो यहाँ पे मैं जो सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, ये सेटिंग को आप डेडिकेटेड मूवी देखने के लिए रख सकते हैं। तो ये सेटिंग में अगर आप मूवी देखते हैं तो आपको एक Theatre लाइक एक्सपीरियंस आता है। तो चलिए टीवी स्क्रीन के पास। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे टीवी ऑन होने के बाद आप सेटिंग में जाइए, तो यहाँ पे picturesetting, तो picturesetting में जब पिक्चर मोड में जाएंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे मोड दिखाएगा। तो इसमें आप vu TV में क्रिकेट मोड को छोड़ दीजिए और सिनेमा मोड को छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पे स्टैंडर्ड है, डायनामिक और यहाँ पे नेचुरल, तो हम यहाँ में उसको सेट करेंगे। जैसे कि मैं आप यहाँ पे बैकलाइट में पहले जाइए, तो यहाँ पे जो डायनामिक बैकलाइट कंट्रोल है इसको ऑफ कर दीजिए और मैनुअली इसको 100 तक रखिए। तो नेक्स्ट कंट्रास्ट है, कंट्रास्ट आप 80 से लेके 100 तक रख सकते हैं, तो मैं यहाँ पे 90 रखता हूँ। तो नेक्स्ट है ब्राइटनेस, तो ब्राइटनेस आप यहाँ पे 50 रखिए। तो नेक्स्ट है कलर, कलर आपके हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, जैसे 45 से लेके 55 तक आपको जो भी कलर अच्छा लगता है, मीन्स कलर का जो रेशियो है जितना अच्छा लगता है उस हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। बट इसको 45 से लेके 55 तक यहाँ पे सेट कीजिए। और यहाँ पे शार्पनेस जो है उसको 12 तक आप सेट कीजिए। मेरा यहाँ पे पहले से 12 है तो 12 तक यहाँ पे आपको शार्पनेस रखना है। उसके बाद नेक्स्ट आपको जाना है एडवांस सेटिंग में। तो एडवांस सेटिंग में भी आपको कुछ चेंज करना है, जैसे कि यहाँ पे कलर टेम्परेचर जो है इसको आपको लो रखना है, तो यहाँ पे आपको हाई से लेके लो तक है, तो यहाँ पे आपको लो सेट करना है। और यहाँ पे नेक्स्ट जो है एक्टिव कंट्रास्ट, इसको आपको हाई रखना है, तो मेरा ऑलरेडी हाई है तो यहाँ पे आपको हाई रखना है। तो नेक्स्ट हम जाते हैं यहाँ पे calibration setting में, तो यहाँ पे गामा को आपको 2.4 रखना है। और ये सब हो जाने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई picturesetting में जाना है और यहाँ पे करंट सोर्स में आपको सेव कर देना है। तो करंट सोर्स में अगर आप सेव करते हैं, जैसे हम यहाँ पे ये स्टैंडर्ड मोड में इसको सेव किए तो ओनली स्टैंडर्ड मोड में ही ये सेटिंग सेव रहेगा। अगर मैं दूसरा कोई भी मोड में जाता हूँ तो मोड अलग रहेगा। अगर आप यहाँ पे जो नीचे ऑप्शन आता है आपको अप्लाई सेटिंग में अगर ऑल सोर्स में कर देंगे तो ये सभी में सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम स्टैंडर्ड में इसको सेट किए हैं तो स्टैंडर्ड में कर देता हूँ। उसके बाद साउंड में जाइए। अगर आप एक्सटर्नल कोई भी साउंड बार वगैरह लगाए हैं तो अच्छा बात है, तो आपको Theatre लाइक एक्सपीरियंस आएगा। अगर आप ओनली टीवी में इसको देख रहे हैं तो यहाँ पे Theatre मोड जो रहता है उसको ऑन कर दीजिए। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ पिक्चर कैसे दिखता है इसमें। तो अभी हमारा सेटिंग हो गया, तो मैं यहाँ पे नेटफ्लिक्स से वीडियो प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर का क्वालिटी आपको कैसे दिख रहा है। तो अभी हम यूट्यूब से एक वीडियो प्ले करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं अभी आपको ये टीवी में सेटिंग करके दिखाया और कुछ वीडियो क्लिप भी दिखाया, तो आप भी आपका टीवी में भी वो सेटिंग कर सकते हैं और मूवी वगैरह भी वॉच कर सकते हैं। तो जैसे ही आप आपका टीवी में ये सेटिंग करेंगे और कोई भी मूवी वगैरह देखेंगे तो आपका जो एक्सपीरियंस रहा वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide। आपका दिन शुभ हो।